राजधानी जयपुर के Greater Nagar Nigam इलाके में घर घर कचरा संग्रहण के बदले User Charge की वसूली का काम अभी तक शुरू नहीं हो पाया है। चुनावी साल होने की वजह से निगम प्रशासन जनता को नाराज नहीं करना चाहता, जिसके चलते फिलहाल इस शुल्क की वसूली में देरी हो रही है। दरअसल Greater Nagar Nigam प्रशासन ने पहले जनवरी, फिर फरवरी और अब मार्च से ये चार्ज वसूलना शुरू करने का प्लान तैयार किया था। इसके लिए एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा आवासों में रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन कार्ड भी लगाया गया, मगर पहले तो वसूली के तरीके को लेकर मामला अटक गया। अब तकनीकी खामियों के साथ ही चुनावी साल के वजह से मामले में देरी हो रही है। Greater Nigam का प्लान था कि डोर टू डोर कचरा संग्रहण पर जो पैसा खर्च हो रहा है, User Charge के जरिए उसकी पूर्ति की जाए। बता दें कि Nagar Nigam के मालवीय नगर और मुरलीपुरा जोन में वी केयर कंपनी के जरिए डोर टू डोर कचरा संग्रहण का काम किया जा रहा है। इन दो जोन में ही आरएफआईडी कार्ड के जरिए User Charge की वसूली की जानी थी। इधर Greater Nigam के एक्सीएन प्रोजेक्ट मनोज शर्मा का कहना है कि User Charge के लिए।